आगे बढ़ते, दूसरा मेहत्पूर जो छेत्र है, जो हम लोग के लिए हमेरे से चर्दनी परांथ था, बंगाल अगर हम बंगाल की बात करें, तो बंगाल भी मुगलों का एक परांथ था, ठीके, के इंदर कम जो है, हैदरापाद ने एक मुगलों से अलग सत्ता चलाई जा सती है, तो देखा देख खिया और थी परांथ करना है, उन में से एक बंगाल भी है, अममन बंगाल का परांथ भी होता था, वो मुगल सह jsाजादा भी होता था, मुगल सहुआ था उसका खुआ जो बंगाल का मिर बक्षी होता था या दिवान जो होता था वह परभाशाली बन जाता था क्योंकि फिसारा कम बो दिखा है बैक मुझा लजी कुमार तो लजी कमार है नुट दिली है तो दिवानी के मामले आले अर शयना के घी फैले भी बेखनीक देखे है अज जब यह बेखनी देखे गा तो पर या छिक असी कमाई आज करेगा कमाई करेगा तो पर वो तो शेका के क्यों दें दिल्ली को टेक्स नहीं दे रहे तो करोण रुपेगी आंदी तुरन सुलू तो दिमाग तो तिसी का भी कराव हो सकता है तो फर्टुक्सियर के समय तो 1717 में मुर्शित कुली खाओ मुर्शित कुली खाओ जब सुधार रहा जाता है तो ये मौके का पायदा उठाता है केंद्र कम जोर है और हम मजबूत है तलवार से निदर मात्वा पांच वो इसकी क्वाल्टी थी तु ये दिरे बंगाल को सकंदर राज की टारे डिल करने लगता है तो फिर इसके इसके समय तो तो समय कनी तक कुण शू और बंगाल को मैं यंश्या ने लेगता है बुराजसु की नई परणाली लागू कर देता है, बुराजसु के लिए वो टिजा रेता है, चीजों को मैंने करने रहता है, मुशित कुली खांग, 1727 तर्ट आते आते मुशित कुली खांगी मत्पी हुजाती है, 1727 सुजाओ दिन इसके बाद, 1749 में जब सुजाओ दिन की म तो उसमें बिहार को जो बैक्ति देख रहा होता है, उसका नाम होता है, अलिवर्दी खांग। ये सुचता है, कि सरपरास खांग कोई मजबूत अरी नहीं है, इसको मैनेज़ के रखता है, तो अलिवर्दी खांग और सरपरास के बीच युद्धू जाता है, और किस दमाद था इसका मतलब यह हुआ कि अलीवर्दी खाँ इसने क्या है इसने क्या है मुगल दवस्था में अस्तर शेथ किया है इसको राज़ द्रोग मानेंगे कि अलीवर्दी खाँ अलग श्यार था टो ये 2 करोड रुपए नज़ाना देखर कि अलीवर्दी खाँ यह अनिमती क्या है अचा अलीवर्दी खाँ दे कर राता है dus 1745 शे जब हैदराबाद के मामलों में इप्रांशिसी और अंग्रेज उपदोट ऊलगत दने लगए और इसमें भाभ रिया कि अंग्रेज बहुत ही अनकर पूट मेती कर रहे आं पर आलिए पर यह बहुत कुछ करेंगे इनोंने सुभाथ करती इसलिए अलीवर्दी खां ने एक इस्टेटमेंट जारी किया था इसको जालगर किया अगोड़ा फेमस ठेड़ोगे तो काट काट कर अन्रीवर्दी करता हैं था किसी होती है अलीवर्दी करता है बंगान के निकूंद से प्रचित ने रहे लाजन ये अलीवर्दी खां कांट गाद रहे हिए और अंपी नोत्या थे है यह एक आंगता जो इन सब पर भारी पाड़ी को अगरई थी वेशुक बटना क्रब की जानकारी नोको नहीं थे को मंदूक इस्तिती में थे कुए के मेठक जितना ओपर दिखाई देला है वहीं जनसार है उसी को यह सचमान बेठे हैं अंग्रेज परिष्टी में तो उस समय तक अंग्रेज काफी कुछ सोच चुपे होते हैं, क्या हमें करना क्या है, क्या है, कुछ इस तरह एक नक्रम भी होते हैं, के ने मौक में जाता है, तो बंगाल में अंग्रेज की भी टेक्टी है, तो बंगाल में अंग्रेज की भी टेक्ती है, क्या होते हैं, तो अंग्रेज और फ्रांसिसी करते क्या है, कि अपने अपने फेक्ट्रियों की किलेबंदी सुरू करते हैं, तो अंग्रेज कलकता में जो उनका फोल्ट विलियम होता है, उसकी किलेबंदी सुरू करते हैं, और फ्रांसिसी अपना चंदर की किलेबंदी सुरू करते हैं, अ ये लिए जते हैं बंगाल जिब बंगाल आता है तो वह इसी मूर से घाता है कि जो हमारे साथ भी गलत कुआ अरशायुद न जो एकस पहले से सजादी बंदा ने जो इस ज़िए भी बंदा लेके मुदा है और वह सजाजुद लागी इससे तियां पता का का ता है तो बिखता है कि स्वाजु दला की जो मौसी दसीटी पेगा। उसका एक कदम है। यह लोग पर बिरोधी थे स्वाजु दला की बिरोधी है। और जो अन्य अधिकाली वागर को बड़क होते हैं। उनको भी क्लाइब एक शर्यन पे बहत, और पर पैसे के बल पे अपनी और मिला लेता है। अपताती साथ इन सब कटनाओं का जो सर्जब कोता है। कि प्लासी का युद्ध जब होता है 1775 में। तो उसमें जो सिराज दॉला है यह मार गे जाते। और सिराज पे स्थान पर मीर जाफर को नवाग बना दियाता है। कटनाओं जाते हैं। अंग्रेजों को बलेगी किसी चेटर पर अधिकान ना मिला हो लेकिन रुपया का सब मिला। यह जिस्से की वो आगे की वरंपर नहीं थी तो यह सब मीर जाफर ने डटी के लिए किया। इसलिए मेर जाफर को अंग्रेज इतना इससे लूट लेते हैं मेर जाफर से मेर कासिम जब लदी पर वैठता है यह अंग्रेजों की चाला की समझ आता है लेकिन समस्दे इस बात की थी कि यह लोग इतनी देर में चीज़ा समझ रहे थे इतना टाइम दगा था कि जब बात है कि लाटी पिटने से अप्या होगा लगीर पिटने से तो चीज़े निकल जा कि इस सोस्ता है कि मुशी दावाग एक पेंद बन गया है अग्रेजों की वांगती हुझा होगी ही इलों की शकल देखनी पड़े उतना अच्छा लेकिन आज्गे शाम आनने वाले तो तो आओ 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 बात परो हमसे आओ बात करो होगी तो पैसा मांगेंगे उन्ह अब बरतन तक विखवाजीनोंने नवापके मैले यह सगिस्ति करती है तो मीर काचिन जो है यह यह काफी परिसान रहता है अंग्रेजों से अब बड़ी घटन घटी है 1764 में मुन्रों है जो नित्रत करता है चौशट में अच्छा इसमें सामिल कॉन कॉन है तो इसमें अग प्लासी जीतने की वज़े से अंग्रेजों को पैकप मिला धन और सेना का वो उनके लिए बड़ा पाइजमन सावित हुआ और जो प्लासी का विख युद्ध था ये तो मालो शड़ेंदर दौरा जीता गया लेकिन ये जो हैक्तर मुन्रों ने लड़ा ये सेन ने कुशलता क्योंकि ये वागई में युद्ध था लड़ाई थी उबक्सर के रुद में बंगाल अबर मुगल पार्शा इसके बाद बड़ा आंतर बंगाल की इतिहास में आ जाता है जिसने भारत की इतिहास को भी परभावित किया वो था इलाहबात की सभी एक बार अगस्त को एक सु अगर पैसा है तो आप उच भी प्राप्त कर सकते हैं नेश्ट है अवद आवद युदे एक सभांत चेत होता है और यहां का जो है उसका नाम इस प्रवाववश्चेतर का जो जमाता है सादध खाहा इसको शलंद की आद्मी था इसको शलंद करने में बड़ा बड़ा आता है न सादध गुरहन उन्पुल्थ होगते इसको 1722 मे है अपना महावश्चेतर इतना मजबुत कर लिया कि इसने लगोग अपने आपको मुगलों से सोपंद बना दिया अब जब अब आवद उसमत बना लिया तो वहापर इसन अपने टन से चलाने लेगा तो बंदवस्थ इसने अपने साब से करने तुरू कर दिया इस सपाने लगता है इसको पता नहीं क्या लगता है मतलब यह है कि दिल्ली का आकमा भारत में शेला, नादिर्शा का, जब नादिर्शा ने आकमा किया, तो साध अठाने, मदब कहलो कि नियोता दिया, इसमें कोई बुराई नहीं हूँ, इसको लालस दिया, पैसे का, तो में चना पैसा मेलेगा, हम दिलवाएंगी, आजो, तो नादिर्शा आकमा करेता ह तो वो तो अपना, लूट पाट करके चला जाता है, लेकिन नादिर्शा पर इसे बुलवाता है, कि तुम्हें कहा था, कि पैसा दिलवाएंगी, इसे कहता आओ, कहा है पैसा, तो ये डर के मारे सुसाइट कर लेता है, और उसके पाद, आवद में, आवद का नवाब बनता खुशित करना भी डर की बात है, उसे लिए जिगर चाहिए, कि अगर मोगल की पर सेना भी जीगे तो कह करेंगे, और कोई भी दुश्मनी निकाल सकता है, कि अच्छा आवद में सादत खाने सुतन साजमाली है, तो मोगल बासा से परमिशन लेका मोगल सेना लेके आवद प सब्सक्राइब करना भी जाता है, यही करण है कि अबस के नवाब को नवाब नगर करकर पलब नवाब अजीर के ना सुरूग भी आगया था, क्योंकि यह उसी समय वजीर भी था मोगलो का और अबस का नवाब भी था, कि 1754 तक आते आते यह तो लिए लेके नवाब बाद 1754 में और इसकी मित्यों के बाद ही भाद लिया था, पक्सरयोध में चुकि यह परज़त पर जाता है, मोगलोसा परज़त यह परज़त जाते है, बंगाल का अफदस्त हटाया हुआ, नवाब परज़त पर जाता है, तो यह स्चितिया वैसे गंभी हो जाती है, हलांकि आव कि अंग्रेज बहुत चला थे, उन्होंने आवद को एक बॉफर इस्ट की रूप में बना के रखा, क्योंकि उत्तरपस्यम से आकमर हो रहे हैं, मराथा, लाइम लाइट में हैं, विस्तार कर रहे हैं, अंग्रेजों को लागा कि अगर हम चेतर विस्तार करेंगे, तो हम एक ब आवद को अपने अंदर में नहीं रखा आवद की नवाभी चलती रही, 1775 तक पॉंस्ते-पॉंस्ते-पॉंस्ते, सुज़द्व लागी मर्ती हो जाती है, शुज़द्वाला की बाद आसर पुद्वाला घदी पर बैठता है, आसर पुद्वाला यह लगद से 1797 तक यह ब बढ़ा इमाम बढ़ा, यह वही आसर पुद्वाला है, इसके बाद जो में नवाभी चलती लगद अथाशंस्ता आसर पॉंस्ता है, वो हैं, इसके बाद वाजदली, वाजदली शाह जो है, यह लगदाँ अथारासो, 1797 तक पॉंस्ता है, इसके पीचमे तबाम नवाभी लेकिन आंति रूप से पर 1847 जो नवा रेता है वो वजदली सा रेता है तो अंग्रेज वह हैं वो आवद को कुशाषन का आरोप लगाकर कि वहाँ पर शासन अच्छे से नहीं चल लाएं तो कुशाषन का आरोप लगाकर आवद को हरप लेते वहाँ पर एक वेटी को देशते हैं अंग्रेज आवटरम को और आवटरम से कहते हैं कि बताओ आवद की सथी कैसी है तो आवद आवटरम जाते हैं भावध की बीपोर्ट देते हैं वह खार मिलिखने कि यहां कुछ असन कानि या राजियों को पाउचाशन के में पने सब्सक्राइब तो कुछाशन का रूप लगाकर आवद को अलप लिए जाता है और इसी लिए कहा जाता है कि जो वाजद लिशा है ये आवद के अंतिम नवागते इसको हम लोग डल होजी के समय फिर एक पर प्रहिंग इसको नोट के लिजे अझाए अज़बाराज में तुस्ती इसी बात है कि अंटेबाद इक इंशेत्नों को जिते हैंगे ठीक है आगे पाट अगेपें अगिला जो में होन है मैसूर आगे रहे हैं यसे हम लोगों ने विजे नगर के बाइद था कि आते हैं? हम लोगों ने विजयनेगर ना, कहा तो दरना टक्छा ना, विजयनेगर का पतन सुरू हो गया था किसके समन हम लोगोंने एक युद पाला था ताली को था अब कभग था पंदर में प्रेसर बहुत महत्पून है, तो अंदर की संधी हुई तो यह पालिक प्रेज़ चीब हुआ था तो जितना भी विजनेगर था वह अच्छा था था तो नुफान उठान था और उसके बाद फिर आर्विडुवन्स की इस्थापना होगी थी विजनेगर में ठीक है, कौन सर्वन्स आर्विडुवन्स यह हम लोग ने पढ़ा था, आर्विडुवन्स की समय, तो थोड़ा सा ज्यान देना, की समय छेट से सुतंत भूने लगते हैं, और एक वाड़ियार बनिश्का जो गठती है, आगे चलके एक राजा हमें दिखाई देते हैं, चिक्का प्रिश्नराज ठीक है, और एक देवराज, यह दो भाई होते हैं, जो मंत्रियों के मनद जो बड़े पत होते हैं, मंत्रियों वो तो वास्त भी सकता जो है, उन राजा ठीका के पास ना होके इन दोनों के पास थी, नंजरा जोल, देवराज, अच्छा उस समय इसलिदियां क्या थी, के दिजर दिरे मरठा डेवलप देवलप करता हैं, जब कोई राज डेवलप करता हैं, तो शिती सी बाते हैं के आस पास तो नियुक्ता सार तो वह दगाता रेवलर इंटरवल में आकमा का उद्धा दन की लूट के दो चार साल तुम कमाओ हम आएंगे लूक के लिए जल जाएंगे तो कही न कहीं मराठाओं के रेवलर इंटरवल में जो आकमा पे उसकी वज़े से जो मैसूर राज है उसकी जो इमिज है बहुत अच्छी नहीं थी, राइट 1721 में कहीं कहीं 1722 विता है एक बैक्ती के जनम होताइट इसका नाम है है एधर अली तो इनके समय है एधर अली जो है देदे अपना परभाव बढ़ाना सूर कर देता मैसूर में एधर लिगे नम होगा था बढ़ा हुआ तो इसमा राजदीती के भी समझती कहां कहां हो राहे इसलिए यह अंग्रेजों को जानते थे इसलिए नोहीं के सास्धान लेकि आंग्रेजों को उखानी के अंग्रेजों के समुखके विशेर राजदीती को समझती यह जोग यूरीट की कर रहे सिन्य होगो इसलिए नोने अंग्रेजों से इदा लोगा लिया क्यों वो चांथे थे कि अगर हमने अंग्रेजों को नहीं बगाया तो यह हमें बगाएंगे यह मालों मार देगे इस बार पैने पूरा विश्वास्ता अब जब है अब जब है अगया अगया मजबूत तो यह दुश्मन कौन हुए मर अठा निजाम है अब तो यह जिए जमनावी थी किसी है इनको और इनको अपने पक्स में करके इनको निपता था है यह दोनों अग्रेजों में साफ मिल जाएंगे इनका भाड़ना पिलता है अब सुख़िये बार्ट अब सब्सक्राइब शुख़ों मिल जाएंगे अब सब्सक्राइब यह जो विए कि अगर आगर हम एक डूसरे पर और शक्ति पर ना कर तो कि हम लोगे शेयों करें कि तौन निर्दारित हो गया अगर है कि हमारा जितना नहीं के थिप अ, अगर शालो कर दिया 1798 पर मराठो ने हैजरली पर्टेक कर तो आपसी में लावैते एक दूसरे क्षपी कम्योट पढ़े थे, कापी रुम्षान हुआ उसमें है अंगी जो उपतर लिया, कि इंगी दूस्पनी हो गई है, तो है ने कहा के अंगी जो सिक तुमने हमाई बरस नहीं कि जमरट्यम परट पड़ेक्ट कर वे आपर संदीक अउलन न कर दिये, अंगर तीपू परपढ़ जाता है उसी समय यो दमेगी और अंधितास प्रस उच्छासी में मंगलोर की संदी हो जाती है, और इस मंगलोर की संदी में तीपू और अंगरेजों के पीच जो विजट पर देश हैं उलटा दी जाते हैं, डोनों अपने पेच्छे थोगते रहते हैं, मंगलोर की संदी षाती, लोर्ड मेकाट्नी ही वॉर जबरषती मंगलोर की संदी कर लेता है, इस समय बंगाल अंधरीन जरणल वर इने स्टिंग में तो बड़ता हैं, वर इनस्टिंग को बड़ीन फोगता है, वर इनसो अँजो नबलाता यह है तो जems़ेय權 आतें की व्रा तो बूरी पराजित होता है यह रणकटन की संधी है इस संधी से टीपू बहुत बूरी तरहे जला जाता है अचा अंग्रेज क्यों पीछे पर एंग्रेज इतना पीछे इसलिए पर है कि टीपू और फ्रांसिसी वे बीडियो लिंक है लिंक का मतलब जैसे मालोग टीपू है क सुदंता गव्रक्ष लगाता है बारत में बैसूर में वजब टीपू की अभिलाशा यह थी कि अंग्रेजों को हम बारत से बागा दें क्योंकि वह यूरो भी लाज ने को समस्ता था वो अंग्रेजों को जानता था कोई इस बास से भी अच्छी तरह से परसे थिता कि अग अब क्या होना चीए चौथा होना चीए चौथा आंगल मैसूलियो थी यह होता है सब्सक्राइब इस समय जो बंगाल का गवर्ण जनल है वह बहुत शैतन बेटी लॉड विलेजली भारत में आया ही था इसलिए कि हम विस्तार था समझना चाहो मत विस्तार का पहला के अगर विस्तार विक्रान कोर्ण चाहरा थैससे थे अपर अग्रल्ण जनल्य करते हैं उसने पूरा मन दणा लिया था याव में टिपू को निंग देखना, 17 निनान में चतु आंगल मैसुरी दोता है, इसी जोटमें टिपू किले के बाहर तरबता हुआ मैसुराजी का छोठा वाग увूक्शी भी करनी जोपरी कदी पंढ़ देते हैं एक अधिकारम के लिए लेते हैं प्रपिसको, प्रणागे मैसुराज था कुछ प्षीन Hafid thou को प्षिभी धैपार देरे जी जिस निए अधिकार best मैसुर का अधिकार था आर्फ बिद्वाद्ट पहले था तो अग्रेजों को विजों को एक बाद आरिस बाद गरा था कि ऐसा ना को जो प्रांसिसी है मालों उन्टा पूर्फ से देख रहे हैं चीजों को प्रांसिस मलत सब्सक्राइब और देख जाये इसी बीच नैपोलियन ने करांथी कफाइड करांदी कि बाद शाटाली सब्सक्राइब को बैरा सो यह ता है नीजार सूचिए धिक हम ब्रतेन को यूरोप से काट दे यूरोप का संपूर पर फ्रांस करें नहीं अश्क प्रेश्च नहींगे तो अगवुला हो जाएगा ब्रतेन अवह होगा अगवगुला हो गया परस्षिम से नेपोलियन टीकू को मदद करना सुरू करें तब तो हमारे लिए बहुत बड़ी चुनोती नेपोलियन युरोपे साथ भार पिलोज़ेगे तो बया इसको शांत करों तो इसको शांत करना में जोंकी बहुत बड़ी मजबूदी तो इसी तरह का एक चेतर रुहिल खंड की जो पहले प्रादधानी थी परेली आवल और उसके बाद इनोंने उबाद में राम पुत यार रखिया प्रादधानी नाम हम लोग काफी सुनते हैं इसमें क्या हुआ रुहिल खंड या रुहिले जो थे इंगो रुहिल खंड बनगे रुहिले जो है इंगे जो मुखे वेलोजी थे वो आवत दिल्ली जाक यह जो शेतर थे यहां से नको नलाता चुना कियां मिलती रहती थी यहां का जो लिदर था रुवेल खंड का समझना उसका नाम था हाफिज रह्माथ था चोटा चेतर था पहाडी मित्र चेतर था उसीन शामिल तो भी बहुत दिमागी नहादा था हाँ अल्की पूल के कराओ इसके उतिरते थे महलो जाटो से लगे या आवद से लगे तो हना समझा इंगे जोने के उसके गराया और उसके तो है हम सरे इसे जेंट करेंद स सुटाफ भी आए शिम खमर अटनें बंशलतार पका पिए घंक', में तो धन प्रापती है तो मराटो ने रोएलों पर आक्रमन किया तो इसमें क्या हुगा कि अबद ने अंग्रेजी मदद से मराटों को बगा दिया यह बहुत बड़ी गट्ना होगी मराटों के लिए इसलिए बाद में मराटो ने अब जहन किया था दिल यह बहुत आपके अबद ने अंग्रेजी मतद से मराटों को बगा दिया अब क्या हुगा कि अबद ने अलू हिलों से अबर्ध ना ने इसलिए ने खुप विए गरेजा की मतफिने में अबद ज़ातना किया है और उसी आपर में जो हपिछ मतख हैं हम यह माल दिया घ्रःघा वो आपध को टेकोवा न कर रहे दें लेकिन आपध की कंदें पर रखे बंदुक चला रहे थे तो आपध नाराज अरे आपध तुम कैसे ना शक्ते हो, नाराज ना हो, हम तुम आइस साथ हैं हो आइसा रोह लगो मेरपुल क्ट्रा का तु युद है वह वा था पॉस्ताफो चॉन्टत में मेरफूर कर राट यू दमें मारा कि आपके अब तो क्या होगा उस नहीं होगा रोहल पाज़ अंग्रेज अपना थेग अपट रामपूरी के दिद्रों पर ठादिंगे अपके बैचे बैचे जाना कोई बात वाहमें बताना तुक्षे पैठेड यह अपनाओ कहनी सुनाना सुनो कर देंगे ठीक है चली मैसूर मैसूर के हम लोग साली और रुखेल को अब एक चीज छोड़ी सी लेगई है वो यह है कि जैसे मलीजे हम लोग चाचा करते हैं ना अब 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 विश्चा करें अब यहां पर मुखे बात था होती है कि मराथ तैयार होते हैं तो उस समय इन से पोचा लेने के लिए अंग्रेज खले हैं अग्रेज इस बात को बिल्कुल भी इस बात को बिल्कुल भी खलें टहने कर सकते हैं उनकी कतिवदियों में कोई इयों करें यह अंग्रेज करहँ अब ना विश्टार करेंगी अचनल कुछ मराफ हो इसों को डृब्ली निर्फवी सभ्जार है कि इक अ कि एक हर्ण लाग कहले ज्सक्राइग स्प्तल्रेंद करें आप जो दो पर बटाए हो जाती है तो एक समाकर दराइगे बना बत्स अ छाएक Oh प्रवनातरों लुग तो प्रविक टॉन्स जो घुड़ा जब प्रवा परवा प्रवा को प्रविक जो रहा है जब रागोवा पेशावना जाहते है तो फुरत की संदी है यह बंबई की जो सरकार है उससे भी प्रवाश्यों संजिना अग्रेज भारत में है अभी तो जमें 1757 में प्लासी हुआ, 1774 में बकसर हुआ, तो इस समय कलकता में 1773 का रेवलेटिंग पास हो चुका है वहाँ पर एक बंगाल का गवर्नर जनल आ चुका है Gray इनिः कि संदी ऑच TR दी करती है तो, और आपको कैथे हैं, कि आ प्लासी सदी हो, और वहां चीता है, अगर आपको दे देंगे, मदलब को बिलाके एक अंगेजों का बहुत बड़ा बेनिफिट था, लेकिन ये संदी बंबड़ी सरकार से हुए है, ध्यान रखना, अब समस्या क्या आती है, कि इस संदी का कलकता सरकार बिरोथ करती है, ध्यान से समझना, संदी तो होगी, इनको पेशवपना अभी हम इस स्थिति में नहीं है, कि हम उनके आंजिक मामलों में हज तक्षिप करें, ऐसा ना हो कि हो पिर समुझ बनाकर, गुरु बनाकर हम पराक्मन करतें, एना खामखा, धन और जन की अद्धा दिखानी होगी, परणाम सुरूख, आंगल और मराठा, यह दो सुरू हो क photon, क्लकता की जिए सरकार है अंघ्यों की वह इसको मना करई है, थिंए संती, उचित नहीं है, वुलता कर मना करई है, और, जो क्लकता की सरकार है वह alan इसक्तियाँ क्रंपल गंसे चले, कि वा जैनly, इस भी जोता क्या है? 1775 में एक यूद भी होता है उस्च यूद में मरठा और अंगर्जों पिजू यूद होता है उसमें मरठा शना पराद पुजाती है 1775 में लेकिन बहुत बहुत बड़ा इससे पढ़नाम निकलके नहीं आता है क्योंकि जो पेश्वा है वो पूना बना रहता है अंगर्जों को लापता वे जब पेश्वा आटे क्या इसी बीच जो कलकत्ता की सरकार है वो क्या करती है वो रागुवा का समर्थर नहीं करेगी अब किया इस वह अब पीच्वत के जो और रेजों की जो बंबगाई सरकार हे वह रागुवा का शर्कार के वरह को मेसं कभाने क्यों संदीक करते। और रागोबा का अमर्थन नहीं करेगी यह वो जबान दे चुकी है अब भस गया मामला अब पर सुटता है कि इसका ड़ने कासी निकलेगा बंभाई की सरकार पुरंदर की संदी अब बाध की संदी का बिरोध कर रही है और इस बिरोध की चलते है प्रोग्राम में आगे बर जाएगी तो अप्रिवार 17 से बिल्टरू जाती है जब 1789 होता है तो उसमें अंग्रीजी से नहार जाती है अब अंग्रेज आगे, यह बहुत बला, मामला हो गया कि अंग्रेजी से नहार गी, बंबई सरकार की सूरत की संधी, तब मामला खटाए भी जगा गया और सबसे बड़ी बात कि अंग्रेजों की इंसल्ट हो गया, और छोटी मुटी इंसल्ट नहीं ज्यान रखना कि इस समय अंग्रेजों को ये अंग्रेजों के लिए अपमान जनक थी, अंग्रेज इस अपमान को सेहन इंसल्ट पारे थे, उनको लगा कि ये इस्तियां कुछ इत नहीं है, बड़ा गाउंगी संधी में ये डिशाइड़ गा कि 1773 के बाद जो बंबई सरकार है उसने जो छेतर जीत गलतियां हो जाती है, हराएंगे तो हम है ही मरठाओं को, हाँ बस ये है थोड़ा सा, आप सी बिवाद हो गया, कल गत्तपम बई, उस शक्र में थोड़ी सी घतना, गड़ेदे नहीं कोई समस्या नहीं है, अंग्रेज फिर उलज जाते हैं मरठाओं से, लेकिन इस बार वह स मैसूर से युद दन्ने में, वहाँ पर दूसरा आंगल मैसूर युद चल दा है, तो अंग्रेजों ने दिमाग लाया, और अंग्रेजों ने दिमाग लाया क्या किया, कि 1782 में तुक्से बड़ी बिस इस्ता थी, वह यती, कि आने वाले 20 वरसों तक अंग्रेज और मजबूत कर रहा था, मैसूर कुस्तुन तुनिया, फिर अपने सम्द मजबूत करने में लगा था, तो अंग्रेजों कोई लगा था, कि ऐसा ना हो, कि मैसूर हमारे किसी बड़े विरोधी को, जिसका कोई सामराज हो, जैसे कुस्तुन तुनिया, आना, आटमन सामराज चली अगरेश करने का मौका ना मिल जाये लेकिन मैसूर राज जो है वो लगातार प्रयास में था अधिक दुष्मन का दुष्मन हमारा दूस्त तो ब्रृटेन का दुष्मन फ्रांस कि महल सांत हो किया अंग्रेजर पेशुआ है वो अलग लग भूए इधर क्या हुआ इसे कि हम नों ने पढ़ था कि चौथे आंगल मैसूर जो तमें 1799 में मैसूर को आंगेजों ने जित लिया जब मैसूर को आंगेजों ने जीता तो जो इस्तितिया थी भू आंगेजों के अब मैसूर का जो पूर पूर अच्छेता है तो अब बंभी से नीचे की अंगे जोगा प्रभूत इस्ताफित करना तकी इलापों में अब यहां से कम से कम ग्राप हो सकते हैं अभी तुमाह लो दो दुशना से लाना पड़ता आप तो एकी आएगा अगर कोई बाहर से आता ह कि मर्ति हुजाती है अथरस हो गया सपस तो आप यह समझेए कि अब मराठाओं को बचाने वाला कोई नहीं बचा नाफर नवीस जब तक थे तब तक जो मराठाओं का अलग-अलग तामंती टाइक से विस्तार हो गया था जैसे ग्वालियर एक समों एक छेतर ग्वालियर ब तो उसले इंदवर में होलकर यंदो जनती है तो यह नाफर नवीस का जो मुखिका रहता वो था इनको बांदे रखना नाफर नवीस लेकिन जब इनकी मृत्ती हो गई तो यह उतंदर जैसा ब्रफार कनने लगी पेश्वा जो बाजी रात होती है वो गवर आगया और जब पेश्वा बसीन की संधी करता है तो पेश्वा वो सब कुछ खो देता है जो किसी राजी को इजटदार बनाता है अचा क्यों खो दिया आई देखें जब बसीन की संधी होती है तो इस संधी के तहत पहला काम एक कुना में प्रतरेंगा तब इसको लिंक करतेंगे वहां से खिलालाप को यहां पर बिंदू औशी है अंग्रेजी सिन्ना को विंवाने रखना था जब अग earning 59 से ना अगर रोखा तो अगर खर्चा पानी तो देना पड़ेगा तो अंग्रेजी सिन्ना का जो खर्चा पानी है वह कैसे निकालाएग गा वह संधीन अग आएगी वह कि ए पепने खाल म् verw कि एंग्रेज्य को म् देदा कि आग्या के को जब सकते हैं एंग्रेज जने कि चाहता खें कि और शूल 새िज संदि को हम करेंगे मैं सनु कि यह प्लाम है कि जब तिल मिला समने ». मोर्म बुस्ट के नीतियां अपनाते हैं अंग्रेज। अंगलमें सूर्य लोगता है। कि इतना इंट्रेरेंस किसी का पररास्त नहीं और अंग्रेज जान मुझके इंट्रेर कर रहे हैं तुम लडो तुम्हें मुझबूर के लगने के लिए को अध़ी तुम्हें नहीं रा है आखिरकार भोसले और सिंद्धिया ये संप्टमरचा खोल देते हैं। अधर क्या हुआ ? बनाते हैं, अब इन्होंने सहीं तुमोचा बना लिया, लाई लाने लगे, अच्छा इधर क्या हुआ, कि जो अंग्रेज हैं वो तो त्यार बैठी है, तो होता क्या है, कि अंग्रेज उत्तर और दर्चर की कमान, जो अंग्रेजों की सेकिंड लाइन उप एफेंस है, उसको स और जो उत्तर की कमान पी जाती है, वो लॉर्ड लेक को, अब युद्ध सुरू, लॉर्ड लेक उत्तर में दिल्ली आग्रा जैसे छेत्रों पर कप जाकर लेता है, और इधर आर्थर विलेज जो है, वो मरठा, जो सिना पती हैं, उनको हराना पुरू कर देता है, अठासु सिन्धिया के कंट्रोल में थे, अब ये लोग घबा जाते हैं, सिन्धिया और पुरू सिले, तो अब ये लोग अलग अलग अंग्रेजों से संदी करने के लिए तयार हो जाते है, अब बुरी तरह हार गए, लॉर्ड लेक जो है, ये दिल्ली आगरा, वो जीत लेता है, तो जो सिन्धिया और पुशले, चुकि यहार गए है, सिन्धिया और पुशले, ठीक है, तमझना, तो ये अंग्रेजों से संदी करने के लिए मजबू जाते हैं तो अरजुन गाउं की संदी, अठास्टीन में सिन्धिया से कल लिजाती है, और पुशले से देवगाउं की संदी कल लिजाती है, अब इनकी हालत बिल्कुल निस्ते नाबूत हो गए, अब इनकी दम खतम, समझना, और जो बड़ी बात यहां को रही है, वो ये, कि इन संदियों के मात्यम से अंग्रेज गॉलियर में भी खुश ले, और भोसले, जो नापूर के हैं, तो नापूर में भी अंग्रेज खुश ले, अब अंग्रेज दो जगे खुश ले, दो बलगी तीन जगे, उना, गॉलियर, नापूर, इस बाद को संदो, यही है में मोटिव, यो तब भी तिसरा होगा, तिस प्राश्पुर्काट की संदी कनने के लिए मजबूर जाते, यह सब मजबूरी में संदिया हो रही है, जो परोदा का एक वाट है, वो चला के वो अपने आपको तरस्त लेकर चला है, हाला कि बात में मजबूरी में पविद्टों करेगा ही, यह महत्मूर तीन संदिया होती टीक है, अठार असो, टतरा अठार, में योत जो है और संदिया हो इसी दोरान हो की है, टतरा अठार में, यह उत के हो रहा है, पस्तुरेक अर्थो में अगर देखा जाए कि यह उत के होगगा, तो पता है क्यों होगा, यह उत इसलिए हुआ, क्योंकि इंग्लैंड से फर्म हमारा भारत में दबदबा बने और कोई बाहरी आटेक ना करें इतनी शक्ति अरजित कर लो कि कोई बाहरी शक्ती आकमर करने की ना सुचे इस दोरान जो पेश्वाओं के लिए या माराठाओं के लिए उससे खराब बाती हो थी इस समय लॉर्ड हिस्टिंग्स यह गवर्णर जनल था लॉर्ड हिस्टिंग्स यह बहुत तभाही वाला आदमी था इसको तभाही पसंद थी जब यह आता है पता है यह पिंडारियों क एक कि प्रॉपर जानता था कि अगर हमने पिंडारियों का मैटर केच किया तो पेश्वा नराज जाएगा, क्योंकि पिंदारी के बात जो है वो पेश्वा तक पहुंझ जाएगी, इसमें दो बात थी एक तो मरढ़ा हूँ या पेश्वा को बुरा लगेगा, पिंदारी मारे जाएगे, दूसरा, कि पिंदारी का इसूउ खळा करके, आग्रेज जो लगन तो उन्हें बहाना चाहिए कि आजाओ जुद्ध के मैजान में और वही हुआ कि जब पिंडारियों का तमन्द तुरू किया गया तो पेश्वा नाराज हो गया और पेश्वा ने कुना में जुप्रेटिस रेजिदेंट रहा है ना अभी बताया था रेजिदेंट पर हमला कर दिया वास्तविक अल्पों में दिखा जाए तो अंग्रेज यह चाहिए थे एक कोई तो सुरू कर दो युद्ध बाकी तो हम समझ लेंगे क्योंकि अंग्रेज इस समय तक 1877 तक अंग्रेज पूरे तरह से मठा जुचेतर था उसमें अपने डिपो उन्होंने पनालिये थे रेजिदेंट के मातिम से सेना भी थी आपकेवल और केवल हराना पाकी था पेश्वा को घुकुसाती है और पेश्वा पूना के रेजिदेंट प्स हमला कर देता है अन्य कैमपों पर दी हमले शुदू कर दिया बस अंग्रेज ने का बस आपकोई जो भी है आप सब क्लिए हो जाएका जल्दी तो अंगे जोने युद करना जुरू कर दिया फिर वही टीम सामने आवे एक इंदिया ओलकर दोसले गायकवाड और पेश्वा पेश्वा को सबसे नीचेस से लिखा रहें पेश्वा गये तो मतलब सब गये पेश्वा खतन का मतल सब्सक्राइब गयेम ओवर वोसले अंग्रेज सेना पर टूट पड़ते हैं क्या करें सेहन नहीं होता इतनी पेश्वा पेश्वा अंग्रेज करना है तो खोलकर जो है यह जब टूटते हैं तो पाज़े दूते हैं और नार्पोर की संथी करने के लिए बाद हो चालते हैं तीकर उसके बाद स क्पड़ी मॉर्चा खोल दे अंगलोगिज दोकूछन तो क्लोबटोन में यह जेदेते हैं थेजा को फोशे है जाए तुट है सन्दीर इसोनभत भी करें जूजने लगते हैं अंगेजों से बाजिरब्ती बुड़तर है प्राजिदोते हैं अब पेश्वा भी पूना की संधी करके किसी तरह अपनी जान बचाने में प्रफम जाते हैं कि अदिकतर समय अधिकम और का ओल्पर कुछ को नैगे शुने साथ हो अब यह अपनी प्राज है वैसे स्विकार कर लेते हैं तो अंगेजों को बिल्कुल भी तमस्या नहीं होती है मराठाओं को पुरी तरह से समापकन्दे में यह वो समय है जब मराठा सुरज है वो पुरी तरह से अस्त हो जाएगा सब हत्यार डालें यह तो रटसते रहें बाद में सही होग देते हैं लेकिन परज़तों जाते हैं इन कच्छतर वैसे वी अंगेजों के पास अंगेज वैसे उसको डिल कर वैसे कुझार को लेशे तो बाकी जो संदिया है इन संदियों से निदारित हो गया था अब पेश्वा खतम होते हैं 1818 मरठा करते हैं इनका जो पेश्वा है बाजी गाउ दूती है इनको पेंशन देकर बिठूर दी आ गया आपिटूर पर कानपूर उतर प्रदेश तो बाजी आथचिती है को पिंशनर बना दिया और हैं कानपूर मिठूर दिया अगया बात रही पूरे पूरे मरठा हम राजी की तो ऐसे जीरो तो नहीं करेंगे तो नहीं करकिया के जो मरठा साम राज है वो शेवा जी एवन सच वो पतारा में गर्थी पर बैठाया आप अंगरी बैठा रहें तो कुछ मतल भी नहीं है क्योंकि वो तो इसलिए है गदी बरबढ़ा रहें कि एक दवस्ता के तहट चीजें बनी रहें तो पूना से उनको किसका कर दिया सतारा और बागी सब सब अंग्रेजों के अधिन यह सब अंग्रेज को करते ही थे उनका जो मूल उद्देश यह होता था वह होता था यह हम तो आगे बढ़ना है सब प्ला प्ला भार इस महाबार से हम को समझ में आ गया इंग्रेजोंने मैसुल को जित लिया अंग्रेज को जित पंजाब में इस्ताफित होता है और इनकी मिलत्यू के बार पंजाब अंग्रेज जीतेंगे तोड़ा सा रंजी सिंग के उपर दोचार बते रंजी सिंग इनका जन्म 1780 में हुआ जन्म और ये तुकर मिलते हैं तो पता नहीं क्यों तो पता नहीं क्यों पता नहीं क्यों पंजाब राजी स्थाफित किया बनाया ये बात समस्य पर रखती है तो अट्राइस दो में ये अम्रेसर को भी जित लेते हैं तो इनकी राजनेतिक प्राजदानी पॉल्टिकल के लोजाती है और अम्रेसर जो है अधार्विक राजदानी और एक सिस्टमेटिक दंग से ये राजज जलने का पर्यास करते हैं पंजाब राज उसके बाद जैसे मुलतान है कश्मीर है ऐसे शेत्रों भी राजी सिंग जी अधार्विक में लगे हुए थे थे शोस्तरे हुए है मैसूर में और मठाव में अगे बदता है तो रखी सिंग अधिय में अग्रत गथन करते हैं तो ये उर्योपी नमुने पर सेना का गथन करते हैं और जनल आलाड जनल बंटूरा ये फ्रांस के हैं इंकी घल्प मिलती ह भाखी में बहुत अच्छी कि लगती है। रजी लोग थे। युरोपी बी थे। शेनी भी थे। और अनु वर्वों के शेनिक आपके बीदिक एक पंजाब राजी की स्थाफना कर लग थे। पाजार राज वेश्था स्वर्म्हें सब्सक्राइबूं आप गरते हैं नो इतर ऑन स्थी हुआ है आप आप डिसनित्या नियम नोग uystalıs良ma क्यों कि इसमें संदी में इस पस्ट और पर यह कहा जाता है कि अपना विस्तार जो है उस सद्लत नर्दी से नीचे की तरव नहीं करेंगे रजी सिप्टार कर लेते हैं इस संदी जो संदी है वो रणजी संदी है अंग्रेजों की तरव से मेठकोव कि अगरेजों से कभी लोहा लेने का पर्यास नहीं किया इवन हथ तो बजाती है जब इस इस बात को जाता है तो रजी सिंग डायलोग बोलते हैं कि एक दिन सब लालो जाएगा रजी सिंग इसलिए कि जो अंग्रेज है कुछ इस तरह से उनकी नीदियां चल लई है रजी सब कि अंग्रेज विस्तार करें और वह सफल होंगे और वह हम से रहने आएंगे तो हम भी लएंगे रत बहुएगा यह बात हुचानते थे खिर रजी सिंग जो है इनके बारे में एक और मुद्द आई है कि रजी सिंग आपने साहच सुजा का नाम तुना होगा साहच सुजा स में पजर को फ़िसे घुड़ा परद किया था मैं को इनुर इंग्लेंड भीजना है कि नहीं इंग्लेंड कैसे जाएगा जोंगेज के पास कोँछे तो फ़िस्ते जो है यह चला जाएगा ति अच्छा आगे चलिके एक और अंग्री लोग बीच अभी कोई बबाद नहीं है 1839 में रजी सिंग की मृत्यु बढ़ाती है पता निक्यों अंग्रेज इंका इकना समान पर रहे थे 1849 में पर रजी नहीं की मृत्यु के बाद पंजाब में पंजाब यू राजनेती है उसमें हाखार मच जाता है और एक के बाद एक इनके उताधिकारी वह बखधिक बैटना तुरू कर लेते हैं नौनिहाल से इंग, खडशाग से इंग, पिर आगे चलके अंदिलिग सींग तो राज्जी सिंक बट्ट्व के बाद, पंजाब में राजनेतिक संकट उत्पन्ण हो चाहता है। बस इसी संकट का इंतजार अर्चाओ एक इंतिजार करें तो वहां पर नोग वी दूटल है। इसके चलते हैं, एक के बादे बदर जाते हैं, तो इसी का फायदा उठाकर, अंग्रेज, युद्ध करते हैं, जो पहला आंग्लिसिक युद्ध होता है, इसमें चार लडाईयां शुरुवाती है, चार लडाईयां होती है, पहली, मुद्ध की, फिरोश्या, बद्धोवाल, और अलिवाल, यह जो लडाईयां है, यह अनिरनेत, रहती है, इसमें कोई निरनाय नियल पाता, लिकिन उसके बाद, सब्राउपी लाईय होती है, जो निरनाय आप रहे, अंचे लाई, सब्राउप यह लडाई परवरी, अठारसु चैलिस में होती है, और इस उतमें अंग्रेज जीत जाते है, जब अंग्रेज जीत जाते हैं, अंग्रेजों का एक काम, यह अपने फेवर की संधी, जब निरनाय करही, तो अंग्रेज, जो की इस उतमें विजही रहे थे, अंग्रेज सतलज नदी के दर्षण, जब सतलज नदी से नीचे उतर के नहीं आएंगे, और जो भी छेतर उनका है सतलज के दर्षण का, वो सब अंग्रेजों के अधिकार में, तो यह अंग्रेज जीते हैं, बात बातों ही की मनी जाएगी, यह बात सुविकार कर ले जाती है, इस यह नदी से लगवाल सिंग है, इनको वजीर, और दिलिप सिंग है, यह राजा, वह महाराज-अजर नजी से नीचे तो यह शुटें नावले है, अच्छा, इसी दिश्टिया क्या बंती है, कि लाहूर की संधी वजाती है यह लेकिडिन अंग्रेज संटुछ निं होते है, तो इसी के परल लो कि और पार रह संदी में अंग्रीजी अंग्रेजी अंग्रेगी ओस आता रहनेदें मैंने सेंजीस हख़गी वनाक कलाइब को एंग्रेजिक इस संदी के रहे होды верх बीलाल के संथि लाहोर में पश संदिन पर हो रहना प्विकार रहा है इससे क्या हुगा कि अगर पंजाब में या पंजाब पर आजो यहां पर एक जानकारी जो है वो अगर आगी अगर वह वहां कि संदिक कि यह कुछी नहीं है दूसरा आंगल सिख्ष होता है कि यह होता है अधर। अधरार कि कर्केश है अधर। जिद्ट से का जाते हैं तो इसमें दो प्रेकत शुरॉख में होतें हैं ए एक राम नगर की ज़िह युद पहले पर इमस एक लाव तक आप आप अधिक युद्ध युद्ध याद रखाई दूसरे आंगलिस्टी युद्ध से सम्मंदित युद्ध है इसलिए आपको युद्धों के नाम लिखाया रहे है अगर आपसे कुछे के मुद्धी का युद्ध किसे समंदित है पर शाब दो बाल वाल वाल पूर फिर इसने युद्ध का नेरे कर दिया पंजाव राज्य अगरेजी राज में मिला दिया गया पंजाब तॉतंदर पंजाब की जो इस सतिया है वो ख़़म होई और अब पंजाब जो है वो एक बिटिस राजी के रूप में पैचाहा जने लगा अच्छा जो मेंन परसन है भाई रण जो दिलीप सिंग है वो तो भी चोटे है इनको पांच लाग रुपाई की पेंशन पर इंग्लेंड बेदिया गया और इन्हीं के पास कोहिनूर था कोहिनूर भी इंग्लेंड चला गया बास सम्झो इसलिए कोहिनूर कहानिया आपको बताई थी तो मार्च आते आते पंजाव राज जो है वो पूरी तरह से बिटेस राज में मिला लिया गया क्योंकि उत्र उत्र परस्रिम का मांग ला था तो अंग्रेजों को पंजाव राज जीतना बेहर आवश्य था पहली दूसरी चीज के अंग्रेज कोई भी ऐसा कॉर्णर नहीं पंजाब को जोड़ देंगे तो गुजरात से लेके जो जमो कश्मी तक का मामला है उस पूरे चेतर में अंग्रेजों कांगी अंदर इस्ताप तो जाएगा ना इसको नोटके लीजे अğğाम में अंग्रेजों काल राय। झाल झाल